फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। आप सभी का आपके अपने YouTube channel sociology with Sangeeta के इवनिंग क्लास में स्वागत है, जिसमें कि हम लोग झारखंड से रिलेटेड टॉपिक को कवर करते हैं। आज का जो हमारा टॉपिक है उसमें हम लोग झारखंड के प्रमुख विद्रोह एवं आंदोलन के संदर्भ में देखेंगे। तो आज हम लोग ढाल विद्रोह के संदर्भ में देखेंगे। जब कंपनी ने, जो ईस्ट इंडिया कंपनी है, जब सड़सठ में जब झारखंड के क्षेत्र पर वे आती हैं तो वहाँ पे क्या होता है कि बहुत सारा उसे असंतोष देखने को मिलता है। जो जनजातीय शैली है वैसे भी बहुत कठिन थी, उसके ऊपर से प्राकृतिक अकाल, आपदा और इन सब के सामने एक भीषण क्या हुआ था कि एक संकट पैदा हो गया था। आर्थिक कठिनाई और अन्न के अभाव में इन जनजातियों को तोड़ कर रख दिया था। उस पर मुगलों, मराठा एवं स्थानीय जो जमींदार थे उनका दमन एवं शोषण करते आ रहे थे, जिसके कारण क्या हो रहा था कि समय समय पर विद्रोह प्रारंभ हो रहा था। अगर प्रशासकीय स्तर पर बात की जाए तो जनजातीय लोगों के हितों में अधिकारों का हनन तथा दमन किया जा रहा था। इसके साथ ही इन लोगों को अपनी सभ्यता एवं संस्कृति पर भी खतरा मंडराते दिखाई दे रहा था। इस प्रकार के सभी कारणों ने जनजातीय विद्रोह को जन्म दिया। इन जनजातीय लोगों को अपनी संस्कृति, अधिकार एवं स्वतंत्रता में किसी भी प्रकार का हस्तक्षेप स्वीकार नहीं था, उन्हें यह पसंद नहीं था। अंग्रेजों के साथ आई उनकी जो दुरूह संस्कृति थी उसे भारतीय लोग पसंद नहीं कर रहे थे, जिसके कारण फिर जनजातीय लोग इसे कैसे सहन करते और फिर विद्रोह का ये कारण उत्पन्न होता है। अंग्रेजों के आने से जनजातीय लोगों को अपनी पहचान व स्वतंत्रता खतरे में दिखाई देने लगी थी। सत्रहवीं शताब्दी के अंत में जनजातीय विद्रोह शुरू हो गया था, जबकि अंग्रेज यहाँ केवल दो दशक पहले ही आए थे। इन जनजातीय विद्रोह में अंग्रेजों के पक्षपात नीति की भी बहुत बड़ी हाथ थी। अंग्रेज किसी एक के भी हितैषी बनकर नहीं थे, बल्कि वो सभी को शोषण कर रहे थे। उसके अंतर्गत राजा, जमींदार, अधिकारी, जो जनजातीय प्रथा के लोग थे, वे सभी इसके प्रभाव में आए थे। तो इस प्रकार से अगर हम देखा जाए तो झारखंड में अंग्रेजों के आने के बाद यानी अंग्रेजी शासन काल में कुल तेरह जनजातीय विद्रोह हुए थे। इस और इसमें से जो सबसे पहला विद्रोह है वो विद्रोह था ढाल विद्रोह। तो चलिए इसके संदर्भ में हम लोग देखते हैं। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है कि झारखंड में विद्रोह के प्रारंभ के लिए निम्न में से कौन सा जनजातीय या राजनीतिक कारण उत्तरदायी था। यहाँ पे आपके चार ऑप्शन दिए गए हैं। अंग्रेजों द्वारा आदिवासियों का शोषण, अंग्रेजों के कानूनों को आदिवासी क्षेत्रों में जबरन लागू कराया जाना, सच, इसका जो सी ऑप्शन है वो है उपरोक्त दोनों, या डी नंबर है इनमें से कोई नहीं। जैसा कि मैंने आपको जो इसका पहले जो बताया कि किस कारण से झारखंड में जनजातीय विद्रोह हुआ, तो उसके अनुरूप जो ऑप्शन सी है वो राइट हो जाता है। उपरोक्त दोनों जो कारण है वो झारखंड में राजनीतिक कारण उत्तरदायी होता है जनजातीय विद्रोह का। चलिए हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि इनमें से कौन सा झारखंड में जनजातीय विद्रोह के लिए उत्तरदायी सामाजिक कारण था। सामाजिक कारण के बारे में पूछा जा रहा है। तो यहाँ पे आपके ऑप्शन है कि ईसाई धर्म के विस्तार का प्रयास, बी नंबर है कि दिकू द्वारा आदिवासियों को हीन समझा जाना। दिकू जो बाहरी आदिवासियों के द्वारा जो बाहरी लोग होते थे उन्हें दिकू बोला जाता था, जैसे कि अंग्रेज। सी ऑप्शन है जनजातियों की परंपराओं में हस्तक्षेप का प्रयास, या डी नंबर है उपरोक्त सही। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा जनजातियों की परंपराओं में हस्तक्षेप का प्रयास। चलिए हमारे थर्ड क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि अंग्रेजों के विरुद्ध झारखंड में किया गया पहला विद्रोह कौन सा था? संथाल विद्रोह, चेरो विद्रोह, मुंडा विद्रोह या ढाल विद्रोह। जो सबसे पहला विद्रोह था उसे कहा गया है ढाल विद्रोह। ढाल विद्रोह, इसके ईयर के बारे में मैं आपको आगे बताती हूँ। ढाल विद्रोह कब शुरू हुआ था? सेवनटीन सिक्सटी फाइव में, सेवनटीन सिक्सटी सेवन ईस्वी में, सेवनटीन सिक्सटी एट ईस्वी में या सेवनटीन सेवेंटी ईस्वी में? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सेवनटीन, आप बताइए कि इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? सेवनटीन सिक्सटी सेवन ईस्वी में ढाल विद्रोह का प्रारंभ हुआ था। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। ढाल विद्रोह की अवधि क्या थी? सेवनटीन सिक्सटी सिक्स से सेवनटीन सेवेंटी सिक्स, सेवनटीन sixty seven से सेवनटीन सेवेंटी सेवन, सेवनटीन sixty seven से सेवनटीन सेवेंटी वन या सेवनटीन सिक्सटी सिक्स से सेवनटीन सेवेंटी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका सेवनटीन सिक्सटी सेवन से सेवनटीन सेवेंटी सेवन। चलिए हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि निम्न में से ढाल विद्रोह का नेता कौन था? आपके चार ऑप्शन हैं यदुनाथ ढाल, शिवलाल ढाल, जगन्नाथ ढाल या विश्वनाथ ढाल। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ढाल विद्रोह के जो नेता हैं वे हैं जगन्नाथ ढाल।
हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा क्षेत्र ढाल विद्रोह से सर्वाधिक प्रभावित हुआ था? पलामू, हजारीबाग, देवघर या सिंहभूम। तो कौन सा क्षेत्र सबसे अधिक प्रभावित हुआ था? इसका राइट आंसर हो जाएगा सिंहभूम का क्षेत्र। सिंहभूम के जो ढालभूम का क्षेत्र वह था उसमें ढाल वंश ने अपना शासन स्थापित किया था। पंचेतों की तरह ढाल राजा भी अगर अगर बात की जाए तो वो संभवतः धोबी जाति के ही थे तथा नरबलि प्रथा के वे समर्थक थे। बेंगलर के अनुसार ढाल राजा ने ब्राह्मण कन्या से विवाह किया था, जिससे उत्पन्न बालक ने ही ढालभूम राज्य की स्थापना की थी। चलिए हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि ढाल विद्रोह का प्रमुख कारण क्या था। यहाँ पे चार ऑप्शन है। पहला ऑप्शन बोला जा रहा है कि अंग्रेजों द्वारा सिंहभूम क्षेत्र में किया गया सैन्य आक्रमण। बी नंबर है कि अंग्रेजों द्वारा सिंहभूम क्षेत्र की जनता को इस क्षेत्र से बेदखल करना। सी नंबर है अंग्रेजों के सिंहभूम क्षेत्र की दीवानी प्राप्त कर इसे क्षेत्र में अपना अधिकार कर लेना, या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा उपरोक्त में से कोई नहीं। इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा अंग्रेजों द्वारा सिंहभूम क्षेत्र की दीवानी प्राप्त कर इसे अपने क्षेत्र में के अधिकार में कर लेना। चलिए हमारे क्वेश्चन नंबर नाइन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि ढाल विद्रोह का शाब्दिक अर्थ क्या था। ढाल राज्य की जनता द्वारा समूह का निर्माण, ढाल राजा के नेतृत्व में संपूर्ण ढाल राज्य की जनता का विद्रोह, या ढाल राज्य की जनता द्वारा निर्मित सैन्य संगठन, या इनमें से कोई नहीं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा कि ढाल राजा के नेतृत्व में संपूर्ण ढाल राज्य की जनता का विद्रोह। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि ढाल विद्रोह के दौरान अंग्रेजों ने जगन्नाथ ढाल को अपदस्थ कर किसे ढाल भूम का राजा घोषित किया था। यहाँ पे चार ऑप्शन है, अर्जुन ढाल, श्याम ढाल, सुबल ढाल या नीमू ढाल। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा नीमू ढाल को जगन्नाथ ढाल को अपदस्थ करने के बाद इसे बनाया गया था। चलिए हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अंग्रेजों द्वारा जगन्नाथ ढाल को किस वर्ष पुनः ढालभूम का राजा घोषित किया गया। फिर से जगन्नाथ ढाल को कब राजा बनाया गया था सिंहभूम क्षेत्र के अंतर्गत ढालभूम का राजा?
सत्रह सौ सत्तर ईस्वी में, सत्रह सौ बहत्तर ईस्वी में, सत्रह सौ पचहत्तर ईस्वी में या सत्रह सौ सतहत्तर ईस्वी में। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सत्रह सौ सतहत्तर ईस्वी में जगन्नाथ ढाल को फिर से क्या किया गया था, ढालभूम का राजा घोषित किया गया था। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पुनः ढालभूम का राजा बनाए जाने के एवज में अधिकतम कितनी कितना जो कर था वो अंग्रेजों को देना स्वीकार किया गया था? चार हजार रुपये, छः हजार रुपये, आठ हजार रुपये या दस हजार रुपये। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा चार हजार रुपये कर देना स्वीकार किया गया था। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस वर्ष अंग्रेजों द्वारा ढालभूम के कर की राशि को चार हजार रुपये से बढ़ाकर चार हजार दो सौ सड़सठ रुपये कर दिया गया था? सत्रह सौ सतहत्तर ईस्वी में, सत्रह सौ अठहत्तर ईस्वी में, सत्रह सौ अस्सी ईस्वी में या सत्रह सौ इक्यासी ईस्वी में। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है सत्रह सौ अस्सी ईस्वी में राशि को फिर से बढ़ा दिया गया था। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से किस अंग्रेज अधिकारी को ढाल विद्रोह का दमन करने हेतु भेजा गया था? यहाँ पे आपके चार ऑप्शन हैं, लेफ्टिनेंट रुक तथा चार्ल्स मैगन, लेफ्टिनेंट गुडियार तथा major Craft, captain Jacob Cammack तथा क्लीवलैंड या इनमें से कोई नहीं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा लेफ्टिनेंट रुक तथा चार्ल्स मैगन को। तो हम इस प्रकार से देखते हैं कि प्रारंभ से लेकर पूर्व मध्यकाल तक छोटा नागपुर के जो राजवंश थे, नागवंश, वे सबसे शक्तिशाली रहे हैं। उन्होंने बाहरी आक्रमणकारियों से इस जो क्षेत्र थी उसकी रक्षा की है थी थी नागवंश के शासनकाल में इस क्षेत्र में सबसे अधिक विकास हुआ था। उसके बाद फिर जब ढालभूम का क्षेत्र आया तो यहाँ पे अंग्रेजों के द्वारा अत्याचार को रोकने के लिए फिर जगन्नाथ ढाल के द्वारा विद्रोह को किया गया। तो I hope आपको ढालभूम का जो विद्रोह है वो अच्छे प्रकार से समझ में आ गया होगा तथा इससे रिलेटेड क्वेश्चन भी अच्छे प्रकार से आप समझ गए होंगे। आपको अगर ये क्लास अच्छी लगी तो प्लीज़ आप अपने दोस्तों से ज़्यादा से ज़्यादा इसे शेयर करें तथा मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ कर सब्सक्राइब करें। मेरे चैनल के साथ बने रहने के लिए आप सभी का धन्यवाद।